Hello friends, welcome back to my channel. So friends, आज की वीडियो में मैं शेयर करूंगी इस designer kurti की कटिंग स्टिचिंग का वीडियो, जिसको हमने gota patti के साथ डिज़ाइन किया है। साथ में हम इस दुपट्टे को भी डिज़ाइन करेंगे। सो गाइज़, इस वीडियो से पहले मैं इस गरारे की वीडियो पोस्ट कर चुकी हूँ, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो, आज की वीडियो में हम ये kurti और dupatta डिज़ाइन करेंगे। तो चलिए देख लेते हैं हमारा आज का मटेरियल। सो गाइज़, स्क्रीन पर आप मेजरमेंट देख सकते हैं, इसी मेजरमेंट के अकॉर्डिंग हमने आज की kurti रेडी करनी है। सो, आपका जो भी मेजरमेंट है आप उसके अकॉर्डिंग अपनी kurti रेडी कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम अपनी kurti शॉर्ट बनाएंगे, यानी थर्टी इंच की बनाएंगे। तो देखिए ये हमारा dupatta है जिसमें थोड़ा सा जाल बना हुआ है, तो ये हमें मार्केट से ऐसे ही मिला है। सो हम इस दुपट्टे के बॉर्डर पे ये लेस लगाएंगे चारों तरफ और साथ में हम हैंगिंग्स भी लगाएंगे। तो ये dupatta हम बाद में डिज़ाइन करेंगे, तो इसको रखेंगे साइड में। सो सबसे पहले हम देख लेते हैं हमारी kurti का मटेरियल। सो गाइज़, यहाँ पर मेरे पास ये थोड़ा सा फैब्रिक गरारे में से बचा हुआ है जिसमें हम स्लीव बनाएंगे। एंड kurti के लिए मेरे पास डेढ़ मीटर फैब्रिक है। तो यहाँ पर आपको टोटल दो मीटर फैब्रिक की ज़रूरत पड़ेगी। सो गाइज़, यहाँ पर जो मैं फैब्रिक यूज़ कर रही हूँ वो ये बटर क्रेप फैब्रिक है। आप कोई सा भी प्लेन फैब्रिक ले सकते हैं। तो ये हमारे पास बटर क्रेप फैब्रिक है। तो ये डेढ़ मीटर का पीस है हमारा जिसमें हम kurti कट करेंगे और हाफ मीटर हमारा अलग है जिसमें हमारी स्लीव बनेगी। सो kurti बनाने के लिए हमें टोटल दो मीटर फैब्रिक चाहिए। अब देखिए kurti को डिज़ाइन करने के लिए ये मैंने सीक्वेंस कटवर्क लेस ली है, आप देख सकते हैं इस तरह से। तो ये लेस मैंने दो मीटर ली है। इसके साथ मैंने ये gota patti ली है, यानी क्वार्टर इंच की ये हमारी gota patti है। एंड साथ में हमारे पास ये ट्रायंगल लेस है जिसको हम नेक में और स्लीव के बॉर्डर पे यूज़ करेंगे। ये ट्रायंगल लेस हम गरारे में यूज़ कर चुके हैं, तो उसमें से बची हुई हमारी लेस थी। तो सबसे पहले हम ये अपना kurti का फैब्रिक ओपन कर लेते हैं जो हमारे पास डेढ़ मीटर है। सो गाइज़, ये अभी डबल फोल्ड है इस तरह से। अब मैं आपको इसकी लेंथ बता देती हूँ। डबल फोल्ड करने के बाद जो इसकी लेंथ है वो लगभग थर्टी टू इंच है इस तरह से। kurti मुझे थर्टी पे रेडी चाहिए, तो दो इंच हमारा सीमिंग अलाउंस में चला जाएगा। सो इस तरह से हमारी थर्टी पर ये kurti की लेंथ रेडी होगी। आप अपने हिसाब से kurti की लेंथ घटा बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास फैब्रिक डबल फोल्ड है। अब इसको हमने इस तरह से फोर फोल्ड करना है। तो फोर फोल्ड हमने अपने हिप या चेस्ट के अकॉर्डिंग करना है। हिप या चेस्ट में से जो भी साइज़ हमारा ज़्यादा होगा उसका हमने फोर्थ पार्ट करना है और लगभग हमने दो इंच ऐड करना है। तो मैंने हिप के अकॉर्डिंग यहाँ पर फोर्थ पार्ट किया और दो इंच ऐड कर लिया है इस तरह से। तो ये हमारा लगभग तेरह इंच आया है। सो तेरह इंच की इसकी विड्थ रहेगी और जो लेंथ है वो थर्टी टू इंच की है इस तरह से। सो फैब्रिक की ये वाली ओपन साइड है और ये वाली हमारी फोल्डेड साइड है। अब यहाँ से हम अपने शोल्डर का मार्क करेंगे, तो उस शोल्डर में सेवन इंच लूँगी। आपका जितना भी शोल्डर है उसका हाफ लेना है। तो यहाँ पर हमने सेवन इंच पर मार्क करना है।
अब सेवन इंच ही हम आर्म होल की लेंथ लेंगे इस तरह से। सो गाइज़ ये हमारी बिल्कुल सिंपल kurti की कटिंग होगी। इसके बाद हम अपने बस्ट का फोर्थ पार्ट करेंगे। तो हमारे मेजरमेंट में फोर्टी इंच है और दो से ढाई इंच हम अपना आगे की तरफ सीमिंग अलाउंस ले लेंगे। इसके बाद हम बैक आर्म होल की मार्किंग करेंगे और हाफ से पौन इंच अंदर की तरफ फ्रंट आर्म होल की मार्किंग करेंगे। इसके बाद चेस्ट से वेस्ट की लेंथ हम सेवन लेंगे और वेस्ट से हिप की लेंथ हम सिक्स इंच लेंगे। अब हमारी वेस्ट यानी कमर की जो गोलाई है उसका फोर्थ पार्ट करेंगे। तो मैं यहाँ पर आठ इंच पर मार्क करूँगी और हिप के लिए मैं साढ़े दस इंच पर मार्क करूँगी इस तरह से। इसके बाद हम अपने दामन की ब्रॉडनेस ले लेंगे। तो लगभग ग्यारह इंच पर हम अपने दामन की मार्किंग करेंगे। एंड अब जो भी हमने मार्किंग की है इनको एक दूसरे के साथ इस तरह से लाइन अप कर देंगे। सो आपका जो भी मेजरमेंट है इसके अकॉर्डिंग आपको अपनी सिंपल kurti की मार्किंग कर लेनी है और उसके बाद हमने दो से ढाई इंच आगे की तरफ सीमिंग अलाउंस ले लेना है। तो लीजिए इस तरह से हमारी मार्किंग कंप्लीट हो चुकी है। अब हमने कटिंग करनी है। तो कटिंग के लिए सबसे पहले हम अपना बैक वाला आर्म होल पर कटिंग करेंगे। सो इस तरह से कटिंग कर ली और हाफ इंच हमने कंधी भी डाउन की है यहाँ से। तो ये कटिंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद हम इसमें से बैक वाला पार्ट निकाल लेंगे और ये हमारा जो मार्किंग वाला पार्ट है इसको वापस इस तरह से फोल्ड करेंगे और एक्स्ट्रा आर्म होल की कटिंग कर देंगे। इसके बाद हम इसको सीधी तरफ टर्न करेंगे। तो ये हमारी सीधी साइड है kurti की, यहाँ से हमने मार्किंग करनी है। तो यहाँ पर पहले अपनी फिटिंग की मार्किंग कर लेते हैं। तो दोनों साइड से इस तरह से हमने फिटिंग की मार्किंग कर ली है। इसके बाद हमने देखिए इस साइड से इतना हमारा डेढ़ इंच सीमिंग अलाउंस में चला जाएगा, यानी चाक फोल्ड हो जाएंगे। अब यहाँ से हमने आगे की तरफ लगभग ढाई से तीन इंच पर मार्क करना है और जहाँ तक हमारे स्लिट ओपन है वहाँ तक इसकी लेंथ लेनी है। तो यहाँ लगभग बारह इंच आएगा, तो मैं इसको सीधा मार्क कर दूँगी। तो बस मैंने इस तरह से मार्क किया है। अब यहाँ पर हमने अपनी gota patti लगानी है। तो ये थोड़ी सी उलझी हुई थी तो मैंने इसको पेपर पे इस तरह से फोल्ड कर लिया है। इसके बाद सीधा हमने gota patti को इस मार्क पर इस तरह से रखना है और एक लाइन हमने इसके बराबर से इस तरह से रखनी है। बीच में हमने gota patti के गैप देना है, यानी जितनी चौड़ाई हमारे gota patti की है उतना ही गैप हमने दोनों में देना है। सो इसको यहाँ पर हम पिन से सेट कर लेंगे। इसके बाद देखिए हमारी जो लेस है इसके चारों तरफ से हम ये नेट कट कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं जो इसकी शेप है उसी के अकॉर्डिंग हमने इसको कट करना है। तो जो ये एक्स्ट्रा नेट निकली हुई है यहाँ से, तो अपने कटवर्क के अकॉर्डिंग हमने इसको कट कर लेना है।
सो देखिए इस तरह से मैंने यहाँ से आगे से कट कर रखा है। अब इसको हमने मिडिल में से इस तरह से फोल्ड करना है और बीचों बीच करना है, इस तरह से कट कर देना है। अब सभी हमने इसी तरह से कट करते जाना है, जितनी हमें ज़रूरत होगी हम यहाँ से कट कर लेंगे। तो ये हमारे राउंड शेप में सीक्वेंस फ्लावर मिल जाएंगे हमें। सो इस तरह से हमने कट कर लिए हैं। इसके बाद जब हम gota patti लगाएंगे तो ये जो फ्लावर है इनको हमने हैंड टू हैंड इसके साथ सिलते जाना है और गैप हमने लगभग तीन इंच का इस तरह से देना है। तो चलिए मैं आपको मशीन पर सिलकर दिखाती हूँ। जिस तरह से हमने ये लगाए हैं उसी तरह से हम आगे की तरफ भी सारी gota patti सेट करेंगे और ये फ्लावर इसके साथ इसी तरह से सेट करेंगे। तो यहाँ से हमने आगे भी इसी तरह से लगाना है। सो देखिए ये हमने इस तरह से सेट किया था गोटा। इसके बाद एक इंच ऊपर की तरफ हम अपना ये फ्लावर रखेंगे इस तरह से बीचों बीच और यहाँ से सिलना स्टार्ट करेंगे। अब आप यहाँ देख सकते हैं गोटा के बीच में थोड़ा सा गैप है और जो हमने इसके ऊपर इस तरह से फ्लावर रखने हैं उनके बीच में लगभग हमने तीन इंच का गैप देना है। तो ये एक ही सिलाई में हमारे गोटा भी सिल जाएगा और जो हमारे फ्लावर हैं वो भी एक दूसरे के साथ गोटे के साथ सिल जाएंगे। तो ये तीन फ्लावर हमने रख दिए हैं। इसके बाद हम एक लास्ट में रखेंगे जहाँ पर हमारा जॉइंट आएगा। तो यहाँ से पिन निकाल देते हैं और एक फ्लावर हम यहाँ रख देंगे इस तरह से। इसको सीधा सिलने के बाद यहाँ से हम फैब्रिक को घुमा लेंगे। अब हमने जो दूसरे साइड का गोटा है वो सिलना है। सो गाइज़ यहाँ पर जो दोनों गोटे के गैप है उसको बराबर मेंटेन करना है। तो यहाँ पर जितना भी आप गैप, गैप रखना चाहें वो रख सकते हैं इस तरह से। अब इसी तरह से हम आगे भी लगाएंगे, यानी जो इसके बाद हमने लगाना है उसका गैप मैं लगभग तीन इंच पर दूंगी। तो देखिए इस तरह से हमने यहाँ पर ये सेट कर लिया है। इसके बाद हमने अगला लगाना है, यानी जो हमारा अगला gota patti होगी तो यहाँ से हमने तीन इंच का गैप देना है इस तरह से। अब यहाँ से gota patti रखेंगे और सभी को इस तरह से सीधा सिलते जाएंगे और फ्लावर का फ्लावर हमने एक इंच ऊपर रखना है इस तरह से। सो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर कोई अलग से मार्किंग नहीं की है, बस नीचे बॉटम में मैं रख कर रही हूँ मार्किंग गैप लेने के लिए। बाकी ये गोटा हमने सीधा ऊपर तक सिलते जाना है। तो कुछ इस तरह से देखिए हमने यहाँ पर गोटा लगा लिया है और जो इनकी दूरी है वो है तीन इंच, यानी जो पैनल हमने बनाए हैं सीधे सीधे वो तीन इंच है। सो कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं।
एक के बाद हमने सारे रेडी कर लिए हैं और जो इनका गैप है वो लगभग तीन इंच है नीचे से, और जो लंबाई का गैप है वो हमने इंची टेप को तिरछा करके ऊपर की तरफ इस तरह से मार्किंग की थी, इस तरह से, और हमने ये तिरछा करके सेट कर दिया है। तो ये कुछ इस तरह से आएंगे। इसके बाद हमारा यहाँ से नेक बनेगा। सो गाइस बिल्कुल easy है, तिरछा करके हमने ये आगे की तरफ बढ़ाते जाना है और पैटर्न आप देख सकते हैं, यहाँ से आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। इसके बाद हम इसका नेक बनाएंगे और नेक की जो विड्थ ली है वो मैंने सिक्स इंच ली है एंड जो लेंथ ली है वो सेवन इंच ली है। आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। अब हमने अपने नेक को बीचों बीच रखना है और यहाँ से सिलकर इसको अंदर की तरफ टर्न कर देना है। इसके बाद हम अपना बैक नेक रेडी कर लेंगे। तो बैक नेक की चौड़ाई तीन इंच रहेगी और लंबाई मैं सिक्स इंच लूँगी। अब देखिए यहाँ पर हमने सिंपल स्लीव कट कर ली है। स्लीव की लेंथ हमारी उन्नीस इंच है और विड्थ हमने आर्म होल की दस इंच ली है। सो इस तरह से हमारी सिंपल स्लीव कट हो चुकी है। इसके बाद स्लीव में भी हम सेम वही पैटर्न बना लेंगे जो हमने kurti में बनाया है, गोटा पट्टी और फ्लावर के साथ। सो गाइज इस तरह से हमारा ये सिंपल राउंड नेक रेडी हो चुका है एंड नेक में हमने ट्रायंगल लेस कुछ इस तरह से लगा दी है। इसके बाद हमने बैक नेक भी रेडी कर लिया है। तो बैक नेक में हमने राउंड पट्टी लगाई है और पट्टी को अंदर की तरफ फोल्ड भी कर लिया है। अब ये पट्टी अंदर की तरफ जाकर इस तरह से फोल्ड हो जाएगी। इसके बाद हमने कंधी ज्वाइन करनी है। तो कंधी ज्वाइन करने के लिए दोनों पार्ट की राइट साइड अंदर की तरफ रहेगी इस तरह से। इसके बाद हमने बैक वाली पट्टी को फ्रंट में इस तरह से ओवरलैप करके हाफ इंच का मार्जिन लेकर सिल देंगे एंड बिल्कुल इसी तरह से दूसरी कंधी भी सिल देंगे। इसके बाद दोनों साइड से हमने फिटिंग लगा लेनी है। फिटिंग लगाने के बाद इसके स्लिट्स फोल्ड कर लेंगे। चारों स्लिट्स फोल्ड करने के बाद हमारा जो बैक का दामन है उसको फोल्ड कर लेंगे और फ्रंट का दामन हमने ऑलरेडी फोल्ड कर लिया है। एंड आप देख सकते हैं ये हमारी स्लीव है। स्लीव में हमने कुछ इस तरह से पैटर्न रेडी कर लिया है। तो यहाँ पर हमने दोनों स्लीव को रेडी किया है एंड जो हमारी स्लीव का बॉटम है उसमें हमने ट्रायंगल लेस इस तरह से लगा ली है। अब हमने kurti की फिटिंग करने के बाद स्लीव को ज्वाइन करना है। तो उसके लिए हमने अपनी स्लीव की फिटिंग लगानी है आर्म होल के अकॉर्डिंग और इसको अपनी kurti के साथ ज्वाइन कर देना है। सो इस तरह से ये हमारी kurti बिल्कुल रेडी हो जाएगी। तो लीजिए इस तरह से ये हमारी kurti रेडी हो चुकी है। दोनों स्लीव हमने लगा दी हैं। इसके बाद हमने अपने नेक में हैंड स्टिच यानी तुरपाई कर लेनी है। तो अंदर की साइड में आप इस तरह से तुरपाई कर सकते हैं। इसके बाद अब हमने अपना dupatta रेडी करना है। तो देखिए दुपट्टे के जो हमारे दोनों साइड के बॉर्डर हैं उसको हमने फोल्ड कर लिया है, यानी इस दोनों साइड से जो हमारे रो एजेस होते हैं उनको हमने क्वार्टर इंच डबल फोल्ड कर लिया है दोनों साइड से।
अब फोल्ड करने के बाद हमने ये लेस इसके ऊपर लगानी है। सो लेस को हमने सिंपली इसके ऊपर हाफ इंच चढ़ा कर रखना है इस तरह से, और यहाँ से हमने चारों तरफ इस लेस को लगाना है और चार कॉर्नर पर हमने लेस को इस तरह से टर्न करके कॉर्नर बनाने हैं। तो सिंपली ये लेस हमने अपने दुपट्टे के चारों तरफ लगा लेनी है। इसके बाद हम हैंगिंग से रेडी करेंगे। सो इस तरह से हमारी ये लेस लग चुकी है, आप देख सकते हैं। अब हमने अपनी हैंगिंग्स रेडी करनी है। उसके लिए देखिए ये हमारी लेस के जो सीक्वेंस कटवर थे इसको हमने दो दो एक साथ कट किया है कुछ इस तरह से। तो एक कॉर्नर में हमने तीन की ज़रूरत पड़ेगी तो ये तीन कट कर लिए हैं। इसके बाद हमने ये गोल्डन बीड्स लिए हैं और साथ में हमने gota patti ली है। अब gota patti की हम तीन स्ट्रिप्स काटेंगे पाँच इंच की लेंथ पर। तो एक कॉर्नर में हमने तीन हैंगिंग्स यानी तीन लटकन लटकानी है, तो उसके लिए हमने तीन gota patti कट करनी है पाँच इंच की लेंथ पर। तो ये हमारी तीन gota patti कट हो चुकी है। इसके बाद हमने gota patti को जो हमारी लेस है इसको हमने इसके अंदर रखना है, क्योंकि ये हमने दो फ्लावर काटे थे तो हमारी gota patti इसके अंदर कुछ इस तरह से आएगी। इसके बाद इसको हमने इस तरह से फोल्ड करना है और यहाँ से तीन से चार, दो से तीन सिलाई लगाकर इसको अच्छे से लॉक कर देंगे। तो मैं यहाँ दो से तीन सिलाई लगाकर इसको अच्छे से लॉक कर दूँगी। एंड जो हमारी ये तीनों लेस और gota patti है इसको हमने इस तरह से सिल देना है। तो ये हमारे लटकन यानी टाजल्स बन जाएंगे। सो दुपट्टे के एक कॉर्नर में हमने ये तीन लटकन लटकानी है। तो इस तरह से ये हमारी रेडी हो चुकी हैं। इसके बाद हमने ये गोल्डन मोती लिए हैं। अब हमने ये बड़ी वाली नीडल ली है because इसका जो होल होता है वो काफ़ी बड़ा होता है। जो हमारा gota patti है वो उसके अंदर आराम से इंसर्ट हो जाएगा इस तरह से। और अब हमने छः से सात मोती लेने हैं और इसके अंदर इस तरह से पास कर देना है, तो ये इजीली अंदर चले जाएंगे। अब ये तीनों हमने जो लटकन बनाई है उसके अंदर हमने इसी तरह से मोती को डाल लेना है। तो आप छः से सात मोती ले सकते हैं। तो ये हो चुका है। इसके बाद हम इसको इसमें से निकाल लेंगे एंड इसी तरह से अब हम ये दोनों भी रेडी कर लेंगे। तो देखिए बहुत आसान है ये gota patti इसके अंदर इंसर्ट करना। अब हमने फिर से छः से सात मोती लेने हैं और ये तीनों लटकन इस तरह से हमने रेडी कर लेनी है। सो फ्रेंड्स, आप ये लटकन दुपट्टे में लेस लगाने से पहले भी रेडी कर सकते हैं, ताकि जब आप लेस लगाएं तो इसके कॉर्नर में ये लटकन एडजस्ट करते हुए एक ही साथ सिल जाए। इसके बाद अब देखिए हमने इनको एक दूसरे के साथ इस तरह से नॉट लगा लेना है और नॉट को हमने थोड़ा सा ढीला रखना है, यानी जो नीचे हमारा gota patti है उसको थोड़ा सा हल्के से इस तरह से लूज़ रखना है।
अब हमने यहाँ पर दो से तीन नॉट लगाकर इसको हमने इसके नीचे इस तरह से भी सिल देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर रखकर हमने दो से तीन सिलाई लगा देनी है, या आप हाथ की नीडल से भी इसको यहाँ पर सेट कर सकते हैं। सो इसके नीचे हमने इस तरह से रखना है और दो से तीन बार अच्छे से सिलाई कर लेनी है। तो ये इस तरह से भी लॉक हो जाएगा और आप डायरेक्ट लेस और दुपट्टे के बीच में रखकर भी इसको सिल सकते हैं। तो मैं चारों कॉर्नर में दुपट्टे के और लेस के बीच में रखकर लगाऊंगी। तो यहाँ पर मैंने आपको करके दिखाया है। इस तरह से ये हमारी लटकन लग चुकी है। अब हमने बाकी लटकन लटकन भी इसी तरह से लगा लेनी है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देती हूँ, जितने भी कॉर्नर है उसके बीच में मैंने, यानी लेस और दो दुपट्टे के बीच में मैंने इसको सेट किया है, यानी अब ये बाहर की तरफ नहीं दिख रहा। सो गाइज, इस तरह से हमारी kurti और dupatta रेडी हो चुका है विद gharara. एंड जो इस dress का कलर है वो अभी फ़िलहाल ओरिजिनल नहीं दिख रहा, ओरिजिनल कलर ये है। तो यहाँ पर जो हमारी kurti और गरारे का कलर वो तो बिल्कुल एज it is दिख रहा है, बट जो दुपट्टे का कलर है वो इतना डार्क ग्रीन क्यों दिख रहा है वो मुझे भी नहीं पता, because ये dupatta बिल्कुल मैच करता हुआ है गरारे और kurti के साथ। और वीडियो में जो इस दुपट्टे का कलर है वो बिल्कुल ही अलग दिख रहा है, यानी बिल्कुल भी मैच करता हुआ नहीं दिख रहा है। बट जो इसका कलर ओरिजिनल में है बिल्कुल सेम हमारी kurti और प्लाजो के साथ मैच करता हुआ है। एंड यहाँ पर आप देख सकते हैं जो kurti की हमने हाइट रखी है, यानी जो हमारी ये शॉर्ट kurti है वो हमने इसलिए रखी है क्योंकि जो हमारे गरारे का अपर पार्ट है, आप देख सकते हैं जो अपर पार्ट के नीचे जॉइंट है उससे एक इंच ऊपर हमने इस kurti को रखा है, because गरारे का जो लुक होता है वो यहीं से होता है, ये जॉइंट से। तो इस kurti के को हमने इसीलिए ऊपर रखा है ताकि हमारे ये गरारे का जॉइंट दिख सके और जो प्रॉपर लुक है गरारे का वो बन सके। सो गाइज़, वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। एंड वीडियो अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, because आप वीडियो देख लेते हैं बट वीडियो लाइक करना भूल जाते हैं। और अगर आप वीडियो को लाइक करके कमेंट करते हैं तो हमें काफ़ी अच्छा लगता है और कुछ नया करने को भी मोटिवेशन मिलती है। सो, इस तरह से देख सकते हैं आप हमारा ये dupatta है और ये हमारी दुपट्टे की ब्यूटीफुल सी हैंगिंग्स हैं जो हमारी kurti के साथ प्रॉपर मैच हो रही है इस तरह से। सो फ्रेंड्स, ये जो dress है ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। मेरे कुछ सब्सक्राइबर को मेहंदी फंक्शन के लिए स्पेशल dress चाहिए थी, जिनके लिए मैंने ये dress डिज़ाइन की है। सो फ्रेंड्स, वीडियो में जो भी मटेरियल मैंने यूज़ किया है, अगर आपके आसपास वो नहीं मिलता है तो इन सब चीज़ों का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, जहाँ से आप डायरेक्ट ऑनलाइन परचेस कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए आइडियाज़ के साथ। तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching this video.